Sudhir sir official YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। इस सीरीज में हम लोग कर क्या रहे हैं कि पिनेकल की बहुत ही पॉपुलर बुक 6800 प्लस tcs mcq का लेटेस्ट एडिशन, यानी कौन सा एडिशन, 5th edition, इस बुक का मैं आपको करा रहा हूं वीडियो सॉल्यूशन। मेरा जो सॉल्यूशन है वो बुक के सॉल्यूशन से टोटली डिफरेंट होता है। मैं आपको एग्जाम अप्रोच सिखाता हूं जिससे एग्जाम में कम टाइम में किस तरह से क्वेश्चन को सोल्व किया जाता है। इस सीरीज में ऑलरेडी हमने तीन टॉपिक ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं। Number system, number system completely finish हो चुका है। बुक में थे 277 क्वेश्चन, सारे के सारे एक एक क्वेश्चंस की वीडियो सॉल्यूशन मैंने कंप्लीट करा चुका हूं। सेकेंड जो टॉपिक एलसीएम और एचसीएफ टॉपिक था, जिसमें बुक में था 125 क्वेश्चन, ये पूरी की पूरी तरह से एक एक क्वेश्चंस की वीडियो सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है। थर्ड टॉपिक जो हमने फिनिश किया था Ratio and Proportion टॉपिक था, जिसमें 271 क्वेश्चन थे, एक एक क्वेश्चंस की वीडियो सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी ये तीनों टॉपिक कंप्लीट है। इन तीनों टॉपिक को अगर देखना चाहते हो तो क्या करो, आप अपने मोबाइल ऐप के ओपन करो यूट्यूब ऐप। यूट्यूब ऐप ओपन करने के बाद वहां पे सर्च कर लो Sudhir Sir Official. जैसे ही सर्च करोगे आप मेरे चैनल पे विजिट कर लोगे। चैनल पे विजिट करने के बाद प्लेलिस्ट में चले जाना, इस बुक की पूरी की पूरी फोल्डर बनाई गई है टॉपिक वाइज, तो वहां से आप सीक्वेंस वाइज देख सकते हो। फोर्थ टॉपिक जो हमारा ऑन गोइंग चल रहा है वो है percentage टॉपिक। Percentage टॉपिक में बुक में है 370 क्वेश्चन। अभी तक हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 155 क्वेश्चन तक ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं। तो आज के सेशन में हम करने वाले हैं वन क्वेश्चन नंबर 156 से आगे की तरफ देखने वाले हैं। अगर आप चाहते हो इस बुक को जितना जल्दी से जल्दी कंप्लीट कराऊं तो आप क्या कर सकते हो, ये सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड कर सकता है। आप जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके वीडियो को शेयर कर दो। शेयर करने का मेन पर्पस क्या है दोनों लोगों का, जितने ज्यादा लोग देखने वाले होंगे उतनी ही ज्यादा नंबर ऑफ वीडियो आपको मैं प्रोवाइड करने वाला हूं। दूसरी बात क्या है कि आपका बेनिफिट होगा कि ये बुक जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। मेरा बेनिफिट क्या होगा कि मेरे को भी लोग जानेंगे मैथ को किस तरह से क्वेश्चन को एग्जाम में सोल्व करते हैं। तो ये टीचर और स्टूडेंट्स का म्यूचुअल रिलेशनशिप होता है, ठीक है। तो चलिए टाइम पास हम कहीं पे भी नहीं करेंगे, डायरेक्टली क्वेश्चन पे आएंगे। Percentage टॉपिक में टोटल है 370 क्वेश्चन और अभी तक हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 155 तक ऑलरेडी कंप्लीटली फिनिश कर चुके हैं। आज के सेशन में देखेंगे क्वेश्चन नंबर 156 से लेकर के 175 क्वेश्चन तक हम फिनिश करेंगे। चलिए टाइम पास नहीं करना है हमें, डायरेक्टली आते हैं। हमने यहां तक लास्ट क्लास हमारा यहीं पे स्टॉप हुआ था, यानी यहां तक हम लोगों ने फिनिश कर दिया था क्वेश्चन नंबर 155। आते हैं चलिए क्वेश्चन नंबर 160, 156 में देखिए क्या दिया गया है। If radius of a circle increase by 10%, okay, then its area increase by, देखो ध्यान से, सर्किल, सर्किल का एरिया क्या होता है, एरिया सर्किल का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, यानी सर्किल का एरिया किस पे डिपेंड कर रहा है, ये तो पाई तो एक कांस्टेंट टर्म है, यानी रेडियस पे डिपेंड कर रहा है। और रेडियस को लिख सकता हूं आर इंटू आर, यानी दो बार इसका इंक्रीज, इसका इंक्रीज, इससे इफेक्ट इसके एरिया पर। तो यहां पे दो तरीका से कर सकते हैं, एक रेशियो मेथड और दूसरा क्या सक्सेसिव अप्रोच का फॉर्मूला लगा करके। तो फॉर्मूला क्या होता है, A plus B plus A B by hundred, और इन क्या होता है ये ओवरऑल percentage में होता है।
अगर इंक्रीज होगा तो प्लस लेते हैं। जैसे देखो 10% इंक्रीज, एरिया किस पे डिपेंड करता है, रेडियस के स्क्वायर पर, यानी 10% इंक्रीज पहली बार, दूसरी बार भी 10 प्लस 10 इंटू दस बाई हंड्रेड। क्यों एक बार आर 10% इंक्रीज हो रहा है, दूसरी बार भी आर 10%, तो ए की वैल्यू 10, बी की वैल्यू 10, फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं। देखो ध्यान से, ये इससे कैंसिल हो गया, यानी 10 और 10 20, 20 प्लस 1 यानी 21% पॉजिटिव आया, यानी इंक्रीज होगा 21% से। दूसरा था हमारा रेशियो मेथड से कर सकते हो। रेशियो मेथड से क्या है खुद सोचो, ध्यान से देखो। रेडियस पहली बार इंक्रीज 10% होता है, वन बाई टेन इंक्रीज मतलब प्लस, यानी 10 से क्या हुआ 11, दूसरी बार भी 10 से 11 यानी 10 का स्क्वायर 11 का स्क्वायर, यानी 10 100 से कितना हो गया 121। बताओ कितना का इंक्रीमेंट हुआ 21 का एरिया में, कितने पे 100 पे, percentage में करना है कितना होगा 100 से मल्टीप्लाई, यानी कितना हो गया 21% का इंक्रीज। चाहो तो आप डायरेक्टली यहां से बोल सकते थे 21 का इंक्रीज हुआ है 100 पे, तो जो 100 से जितना भी इंक्रीज होता है वो percentage में हो जाता है, डायरेक्टली बोल सकता था 21% का इंक्रीज। आई होप ये समझ में आ गया होगा, बेसिक क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पे दिया गया है। Tilak salary increase by 15% in the first year, okay, and then decrease by 20% in the second year and increase 25% in the third year. If Tilak salary after 3 year is 23,000, then find the salary of Tilak in the beginning of the these 3 year. Starting में बोल रहा है तिलक की सैलरी क्या है, मान लेता हूं तिलक की सैलरी कितनी है x, 15% होता है थ्री बाई ट्वेंटी, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी 20 से कितना बढ़ गया 3 बढ़ गया, यानी तेईस बाई बीस हो गया। अब इंक्रीज होने के बाद दूसरी बार सेकेंड ईयर क्या हो रहा है 20% का डिक्रीज हो रहा है, 20% होता है वन बाई फाइव, डिक्रीज मतलब माइनस, यानी 5 से 1 कम हो गया, यानी कितना हो गया four by five. Third year क्या हो रहा है 25% इंक्रीज, 25% होता है वन बाई फोर, इंक्रीज मतलब प्लस 4 से 1 बढ़ गया यानी 5, यानी फाइव बाई फोर। और ऐसा करने के बाद तीनों साल के बाद सैलरी है कितनी 23,000। बस इसी को तो सोल्व करना था। ध्यान से देखो 23 से 23 कैंसिल हो गया, 4 से ये 4 कैंसिल, 5 से ये 5 कैंसिल, x की वैल्यू कितनी आ गई, ये जाएगा इधर तो 20 पे कितना 0 1 2 3, यानी 20,000 आ गया हमारा आंसर। कौन सा answer, option number A is the right answer. तो हमने क्वेश्चन को आसान तरीके से सोल्व कर लिया। मेरा मकसद होता है क्वेश्चन को कम टाइम में एग्जाम में किस तरह से सोल्व करते हैं। दूसरी बात, वो सबसे सिंपलेस्ट अप्रोच होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा के जा रहे हो, नहीं, सिंपल अप्रोच करो और सबसे आसान तरीके से सबसे इजी कम टाइम में इस क्वेश्चन को सोल्व करना सीखना है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया है। Raman spend 50% of his income, okay, if his income increase by 10% and expenditure also increase by 10%, Then what will be the percentage increase in his saving. इसके लिए दो मेथड मैंने बताया था, देखो ध्यान से। रमन जो है 50% क्या कर रहा है, इनकम का खर्च कर रहा है। मान लो इनकम है 100 तो 50 खर्च कर दिया, इनकम 100 है तो 50 खर्च कर दिया, तो बचाया कितना, 100 माइनस 50 यानी 50। अब क्या कहा जा रहा है, इनकम इंक्रीज हो रहा है 10% से, 100 का 10%, 10 से इंक्रीज हुआ इनकम। आगे बढ़ते हैं, एक्सपेंडिचर इंक्रीज आल्सो 10% से, एक्सपेंडिचर भी कितना से इंक्रीज हो रहा है, 10% से, 50 का 10% यानी 5 हो गया। तो सेविंग क्या होगा, इनकम इज इक्वल टू क्या होता है, expenditure, income is equal to expenditure plus saving. ये 10 है तो यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे भी 5 होना चाहिए, तभी तो 5 और 5 10 होता है, इक्वल टू करेंगे तो, तो 5 का इंक्रीमेंट हुआ कितने पे, 50 पे, percentage में करना है 100 से मल्टीप्लाई कर दो, यानी 5 से ये 10, 10 से कैंसिल, यानी 10% का क्या हो गया ओवरऑल इंक्रीमेंट, 10% का increment. Option number C is the right answer. दूसरा तरीका क्या था, इसको ऐसे भी किया जा सकता था, देखो ध्यान से, इनकम इज इक्वल टू क्या, इनकम देखो इनकम इज इक्वल टू क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। देखो ध्यान से, वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट लगाने जा रहे हैं। इनकम अगर मैं मानूं कि 100 है तो इसका 50% ये 50 है, खर्चा जो किया 50 है तो बचाया कितना 50, रेशियो कितना हो गया वन इज टू वन। अब बताओ एक्सपेंडिचर कितना से इंक्रीज हो रहा है, एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है 10 से, सेविंग नहीं पता है मान लो एक्स से, और एक्सपेंडिचर और सेविंग से क्या मिलता है, इनकम। वेटेड एवरेज लगाओ 10 इंटू वन दस प्लस वन इंटू एक्स यानी एक्स, ओवरऑल इन दोनों रेशियो का सम यानी बाई टू, और इससे क्या इंक्रीज होगा, इनकम। इनकम कितना से इंक्रीज हो रहा है 10 से, यानी 10 plus x is equal to twenty, यानी एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा, इधर जाएगा तो 20 माइनस दस यानी 10, पॉजिटिव आया यानी इंक्रीज होगा, और सारे टर्म percentage में चल रहे थे, 10% का इंक्रीमेंट होगा। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये कहलाता है वेटेड एवरेज कॉन्सेप्ट, ठीक है, वेटेड एवरेज कॉन्सेप्ट। तो हम इस तरह से भी आसानी से क्वेश्चन कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्वेश्चन में क्या दिया गया है, ए बास्केट कंटेन 350 एग्स, एक टोकरी में 350 अंडे हैं। इफ 12% of the eggs are rotten, उसमें से क्या हो गया, 12% जो है अंडा सड़ गया। How many eggs are good enough to be sell, यानी कौन सा कितने अच्छे अंडे हैं ये बताना है सेल करने के लिए। तो देखो ध्यान से, 350 एग थे, हाँ जी, 12% सड़ गया तो 100 माइनस 12 यानी 88% बचा हुआ है अंडा, तो 88% अंडा क्या होगा, अच्छा वाला है। बस ये निकालना था हमें, क्वेश्चन को सोल्व करना था। ध्यान से देखो, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, पांच से सात, पांच से दो, दो से ये चौवालीस टाइम्स में। अब कितना हो जाएगा, सात चौ अट्ठाईस, सात चौ अट्ठाईस और दो तीस, तीन सौ आठ अंडा, ऑप्शन नंबर सी, यानी तीन सौ आठ अंडा अभी भी क्या है, अच्छे हैं, जिसको सेल किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है। If radius of a sphere is decrease by 48% what then by what percent does its surface area. याद करो स्फीयर है, स्फीयर है यानी गोला है, इसका सरफेस एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. अगर इसका वॉल्यूम कहता है तो वॉल्यूम होता है four by three pi r cube. देखो ध्यान से, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया ये तो कांस्टेंट टर्म है फोर पाई, सरफेस एरिया किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, आर स्क्वायर पे। और आर स्क्वायर को लिख सकता हूं आर इंटू आर, यानी दो बार सेम इंक्रीज डिक्रीज की बात बोली है, दोनों बार डिक्रीज कराना है। तो फॉर्मूला आप जानते हो, A plus B plus A B by क्या होता है, सक्सेसिव लगाते हो तो हंड्रेड, ये percentage में आता है। बिकॉज कि दोनों जगह डिक्रीज की बात बोली गई है, जब भी डिक्रीज होगा तो वहां पे माइनस लेते हैं, यानी minus forty eight minus forty eight minus minus multiply होगा तो प्लस हो जाएगा, forty eight into forty eight by hundred. अब देखो ध्यान से, माइनस अड़तालीस का डबल कितना हो जाएगा, ninety six, minus ninety six plus अड़तालीस का स्क्वायर, देखो फोर्टी एट का स्क्वायर तो फिंगर टिप्स पे होना चाहिए, कम से कम वन टू फिफ्टी तक स्क्वायर फिंगर टिप्स पे होना चाहिए, अगर नहीं भी है तो निकालना देख लो। पचास से कितना कम है, दो, तो दो का स्क्वायर चार, पच्चीस माइनस दो यानी तेईस जीरो चार, तेईस जीरो चार आ गया इसका तेईस जीरो चार, और इसको हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री पॉइंट जीरो फोर। अब देखो ध्यान से कैसे माइनस करोगे, माइनस करना देखो कैसे है, नाइन्टी सिक्स में ट्वेंटी फोर माइनस करोगे, नाइन्टी सिक्स में ट्वेंटी थ्री नहीं बल्कि ट्वेंटी फोर माइनस करोगे तो देखो नाइन्टी सिक्स में ट्वेंटी फोर माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू आएगा, यानी सेवेंटी टू, सौ में से चार माइनस करोगे तो नाइन सिक्स आएगा, और वो भी निगेटिव का। निगेटिव क्या दिखा रहा है, निगेटिव दिखा रहा है कि इतना परसेंट डिक्रीज करेगा, तो seventy two point nine six percent cut क्या होगा, decrease. Option number B is the right answer. I hope आसानी से हमने इस क्वेश्चन को कर लिया। सक्सेसिव का कॉन्सेप्ट लगाइए फॉर्मूला पे। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। Two two candidate contested an election, दो कैंडिडेट इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, एक को कितना मिल रहा है vote, sixty one got sixty four percent of the votes and won by इतना चार सौ चौंतीस vote. What was the total number of votes polled. ध्यान से देखो, total number of votes polled मान लेता हूं हंड्रेड है, एक को मिल रहा है इस हंड्रेड का सिक्सटी फोर परसेंट यानी सिक्सटी फोर, तो दूसरे को कितना मिलेगा थर्टी सिक्स, बचा हुआ हंड्रेड माइनस सिक्सटी फोर। ये इससे कितना से जीत रहा है, तो दोनों के बीच का डिफरेंस, अगर ये चालीस होता तो चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस से जीत रहा है, अट्ठाईस यूनिट से। अट्ठाईस यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में कितना दे रखा है, फोर थर्टी फोर। हमें बताना किसका है, total number of votes poll, total number of votes poll कितना था हंड्रेड, हंड्रेड यूनिट की वैल्यू बतानी है।
देखो ध्यान से क्या करें, इसको कैंसिल कर दें। हम्म, चार से करूंगा तो पच्चीस, चार से करूंगा तो सात, सात से सात छक्के बयालीस, सात दूनी चौदह। अब मल्टीप्लाई करना आसान है, पच्चीस दूनी पचास कैरी हो गया पाँच, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और पाँच यानी एक सौ पचपन, पंद्रह सौ पचास आ गया। कौन सा answer? Option number A is the right answer. दूसरी बात, चाहते तो 62 में 25 का मल्टीप्लाई करना है तो सिर्फ लास्ट टू डिजिट से कर लेते। तो ध्यान से 25 दूनी 50 तो होगा ही होगा, लास्ट टू डिजिट फाइव जीरो आना चाहिए। लास्ट टू डिजिट फाइव जीरो है, फोर फाइव है, एट जीरो है, एट फोर है, कौन सा में फाइव जीरो है? ऑप्शन नंबर ए। तो पूरा मल्टीप्लाई भी नहीं करते तो आंसर तक पहुंच सकते थे। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया। नेक्स्ट में देखो दिया गया क्वेश्चन में कि mister Deepa Devi save thirty percent of her salary. Mister Deepa Devi क्या कर रही है, थर्टी परसेंट अपनी सैलरी का क्या कर रही है, बचा रही है। सी रिसीव्ड इतना रुपए per month as her salary, उसको सैलरी मिल रहा है बयालीस हजार रुपया हर एक month. What is her monthly expenditure, तो उसका मंथली खर्चा कितना है ये बताना है। देखो ध्यान से, बयालीस हजार रुपए उसकी मंथली सैलरी थी, अगर उसने थर्टी परसेंट सेव किया, कोई भी चीज इनकम क्या होती है हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड में से तीस सेव की तो बचाया कितना, सॉरी हंड्रेड में से तीस तो बचा ली, तीस परसेंट बचा ली, हंड्रेड परसेंट में से तीस परसेंट बचा ली तो खर्चा कितने की, हंड्रेड माइनस तीस यानी सत्तर परसेंट, और सत्तर परसेंट की वैल्यू निकालनी थी इसका बयालीस हजार का। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, देखो ध्यान से दो जीरो तो होगा ही होगा, सात से सात दूनी चौदह, अट्ठाईस एक उनतीस, two nine four double zero, two nine four double zero, option number B. ये इस बार का देखो मेंस का आया हुआ क्वेश्चन है लेटेस्ट, लेकिन क्या ये डिफिकल्ट था? बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था। देखो सीजीएल टायर टू छः तीन दो हजार तेईस का पूछा हुआ क्वेश्चन था। चलिए move to the next. Next में देखो क्या दिया गया, twenty percent of A plus B is equal है इतना के बराबर। हमें क्या चाहिए, व्हाट परसेंट ऑफ बी, किसके साथ ऑफ लगा हुआ है कंपेयर में, बी के साथ, तो बी नीचे आएगा, ए ऊपर percentage में करना है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, हमें ये निकालना है बस। ध्यान से देखो, अगर मैं यहां देखो percentage से percentage कैंसिल, दस से टू टाइम्स में, दस से तीन टाइम्स में, क्या हुआ, two into A plus B is equal to three times of A minus B. अब एक तो तरीका है इसको सोल्व कर लो, दूसरा तरीका है कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा लो, यानी ए प्लस बी इसको इस वाले ए माइनस बी को इधर लाओ और इधर क्या हो जाएगा, थ्री है इधर जाएगा तो बाई टू। अब याद करो A plus B A minus B, तो डायरेक्टली हम बोल सकते हैं ए बाई बी, यहां पे कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाओगे थ्री प्लस टू यानी पांच, थ्री माइनस टू यानी कि वन। या तो आप इस तरह से कर लेते या तो आप इसको सोल्व करके ए और बी का रेशियो निकालते।
इनको सोल्व कर लेते तो ए और बी का भी Ratio उस तरह से भी फाइव बाई वन ही आता। हमने कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा दिया। हमें चाहिए क्या, A by B into hundred, यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो percentage में आ जाएगा, यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो percentage में आ जाएगा, यानी फाइव इंटू हंड्रेड यानी पाँच सौ, और किस में आएगा, परसेंट में, तो पाँच सौ परसेंट, ऑप्शन नंबर सी। ये भी देखो इस बार मेंस में पूछा गया था, लेकिन इतना बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है मेंस में, खुद सोच रहे हो। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया, the price of a scooter increase successively दस परसेंट, पांच परसेंट, पंद्रह percent. Okay, what is the total percent increase in the price of scooter. पहले देखो ध्यान से, इसको हम बताने जा रहा हूं मैं आपको किस मेथड से, तो होगा हमारा Ratio मेथड। Ratio मेथड तीन मेथड बताऊंगा, तीनों में से आप जो पसंद करते हो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। Ratio मेथड, Ratio मेथड क्या होता है, दस परसेंट, दस परसेंट होता है वन बाई टेन, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी दस से क्या हो गया ग्यारह। दूसरा है पांच परसेंट, पांच परसेंट होता है वन बाई ट्वेंटी, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी बीस से कितना हो गया इक्कीस। तीसरा केस क्या है पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट होता है थ्री बाई ट्वेंटी, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी बीस से कितना हो गया तेईस। अब सक्सेसिव में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो दो दूनी चार, चार यानी फोर थाउजेंड आ गया। अब इसका मल्टीप्लाई करना है, इन तीनों का मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई कैसे करोगे देखो फास्ट, इक्कीस का टेबल पता है, पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो, तो इक्कीस तिया तिरसठ हो गया सिक्स, इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस और छह अड़तालीस। अब इसमें रह गया ग्यारह का मल्टीप्लाई करना, ग्यारह का मल्टीप्लाई करना आसान है, थ्री आठ तीन ग्यारह, आठ चार बारह एक तेरह और चार एक पांच हो गया। बताओ कोई चीज चार हजार से इतना हो गया, कितना का इंक्रीमेंट हुआ यहाँ पे, तो कितना का इंक्रीमेंट हुआ, तेरह सौ तेरह का इंक्रीमेंट हुआ। तेरह सौ तेरह का इंक्रीमेंट किस पे, फोर थाउजेंड पे। Percentage में करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यानी कितना आया one three one three by forty percent. अब देखो ध्यान से, हमें ये आंसर तक पहुंचना है, कौन सा होगा ध्यान से समझना। यूनिट डिजिट देखो, न्यूमरेटर का यूनिट डिजिट तीन है, तीन आना चाहिए। देखो ध्यान से, इसमें इसका मल्टीप्लाई करोगे, देखो ध्यान से, इसमें इसका मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, लास्ट में जीरो आएगा और थर्टी थ्री ऐड करोगे तो लास्ट में यूनिट डिजिट तीन आएगा। इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे तो यूनिट डिजिट जीरो और प्लस वन यहाँ पे ट्वेंटी वन ऐड करोगे तो यूनिट डिजिट यहाँ पे वन आएगा न्यूमरेटर का, ये पॉसिबल नहीं है। इसमें मल्टीप्लाई करोगे बारह सौ प्लस ग्यारह, बारह सौ ग्यारह बाई चालीस होगा, नहीं हो सकता। छत्तीस चौके होता है एक सौ चौवालीस, चौदह सौ चालीस और प्लस थर्टी वन, ये तो बहुत ज्यादा हो जा रहा है, जबकि हमारा तो तेरह सौ के आसपास है, ये नहीं हो सकता। ऑप्शन कौन सा मैच कर दिया, ए। ठीक है, तो इस तरह से हम कर सकते हैं। दूसरी बात, अगर इसको चाहो तो चेक भी कर सकते थे। देखो ध्यान से, चालीस दूनी अस्सी, चाहे ऐसे कर लो ना, देखो ध्यान से, जीरो चार का मल्टीप्लाई, चार दूनी आठ, अतली के चौबीस, चौबीस।
रुको रुको, अरे मैं क्या कर रहा हूं, जीरो चार दूनी आठ, चार तिया बारह, बारह सौ अस्सी प्लस थर्टी थ्री ऐड करोगे तो देखा आंसर ये क्या हो गया, थ्री वन तेरह सौ तेरह आ गया और नीचे था चालीस, तेरह सौ तेरह बाई चालीस, तो एक ही ऑप्शन था। एक तो ये तरीका है। दूसरा मेथड देखो ध्यान से, मेथड सेकेंड, मेथड सेकेंड होता है सक्सेसिव, आप जानते हो दो का केस में A plus B plus A B by hundred in percent होता है। दो के केस में अगर दो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट रहे तो पहले इन दोनों का लगाओ सक्सेसिव, इन दोनों का लगाओगे तो 10 प्लस 5 इस फॉर्मूले पे करो, 10 प्लस 5 15 प्लस 10 इंटू पाँच पचास बाई हंड्रेड यानी पंद्रह पॉइंट फाइव जीरो आएगा। कैसे, 10 प्लस पाँच पंद्रह प्लस दस इंटू पाँच पचास बाई हंड्रेड यानी पॉइंट फाइव जीरो आ गया, तो इतना आ गया। अब इसके साथ इसका सक्सेसिव लगाओ, फिर अप्लाई करोगे ये, ये तो कितना हो जाएगा, प्लस पंद्रह plus fifteen point five zero into fifteen by hundred, इन दोनों से आया फिफ्टीन पॉइंट फाइव जीरो। अब इसका और इसमें सक्सेसिव लगाओ, ये फॉर्मूला अप्लाई कर लो तो भी आपका आ जाएगा काम। जैसे देखो कितना आ गया, फिफ्टीन पॉइंट फाइव जीरो प्लस पंद्रह ऐड करोगे तो ये दोनों को ऐड करोगे तो thirty point five zero plus multiply कर लो पंद्रह का, इसमें मल्टीप्लाई करो जीरो पंद्रह पांच पचहत्तर, पंद्रह पांच पचहत्तर, पचहत्तर और सात, सात पांच बारह ना, पचहत्तर सात बयासी, कैरी हो गया आठ, पंद्रह और आठ कितना हो गया तेईस। दो अंक पे डिजिट था, हंड्रेड से डिवाइड करोगे चार अंक पे हो जाएगा, एक दो तीन चार, चार अंक पे हो जाएगा, यानी तीस में कुछ ऐड करोगे दो तो बत्तीस पॉइंट समथिंग आएगा। और बत्तीस पॉइंट समथिंग देखो कौन सा था, यहां पे देखो बत्तीस पॉइंट समथिंग, चौंतीस पॉइंट समथिंग, तीस पॉइंट समथिंग, छत्तीस पॉइंट समथिंग, ये तीनों खत्म हो गए तो बत्तीस पॉइंट समथिंग आ गया। एक और मेथड होता है, लोग इसको बना बता देते हैं लेकिन मैं प्रेफर नहीं करता जनरली, एक फॉर्मूला अप्लाई करा देते हैं कि अगर तीन का केस रहे, देखो ध्यान से, तीन का केस रहे तो फॉर्मूला अप्लाई करवा देते हैं कि ए परसेंट का इंक्रीज, बी परसेंट का इंक्रीज, सी परसेंट का इंक्रीज, तो ओवरऑल percentage इंक्रीज और डिक्रीज क्या होता है, वो होता है A plus B plus C plus A B plus B C plus C A by hundred plus A B C by दस एक दो तीन चार, ये फॉर्मूला यूज करते हैं और ओवरऑल ये percentage में होता है। तो जैसे उस पर भी करा देता हूं, लेकिन मैं ये प्रेफर नहीं करता हूं, मैं ये प्रेफर करता हूं या Ratio मेथड प्रेफर करता हूं। देखो ध्यान से, A plus B plus C, इन तीनों को ऐड करो, तीनों इंक्रीज हो रहा है, तो दस पांच पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस हो गया, इन तीनों का सम तो तीस हो गया, प्लस ए बी मल्टीप्लाई करने जा रहा हूं, ए बी दस इंटू पांच पचास प्लस बी सी पंद्रह पांच पचहत्तर प्लस सी ए पंद्रह इंटू दस डेढ़ सौ डिवाइडेड बाई क्या हो गया हंड्रेड प्लस इन तीनों का मल्टीप्लाई, इन तीनों का मल्टीप्लाई करो, पंद्रह पांच पचहत्तर, पचहत्तर इंटू दस सात सौ पचास, सात सौ पचास बाई कितना एक दो तीन चार। देखो ध्यान से, तीस तो ये रहा प्लस यहां पे देखो।
डेढ़ सौ, देखो ध्यान से, डेढ़ सौ और पचास, दो सौ, दो सौ पचहत्तर बाई हंड्रेड यानी two point seven five plus इसको करोगे एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, तीन डिजिट के बाद जीरो आएगा यानी zero point zero seven five इतना आएगा। अब देखो ध्यान से, तीस में दो जोड़ोगे बत्तीस point seven five plus point zero seven five, यानी इसमें कुछ करोगे तो बत्तीस पॉइंट समथिंग ही आएगा, बत्तीस पॉइंट समथिंग, बत्तीस से स्टार्टिंग यहीं से हो रहा है, तो इस फॉर्मूले का भी यूज करके आप कर सकते हो, आप जिसमें कंफर्टेबल हो वो आप कर सकते हो। मैंने हर एक एक मेथड बता दिया, यानी आपके टीचर ने जो मेथड बताया होगा वो यहाँ पे अप्लाई हो सकता है। मैंने तीनों हर एस्पेक्ट बता दिया, अब इसके अलावा कोई अनदर मेथड है नहीं इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से क्या दिया गया, ratio of expenditure to saving, expenditure और सेविंग का रेशियो एक औरत की दी गई है। If her income and expenditure are increase by दस परसेंट और बीस percent, okay respectively, find the percentage change in saving. देखो ध्यान से, एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो दिया गया कितना है, पांच एक, ठीक है। एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है, सॉरी इन एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है बीस से, बीस परसेंट से, सेविंग नहीं पता है मान लेता हूं एक्स से, वेटेड एवरेज लगाओ बीस इंटू पांच यानी हंड्रेड प्लस वन इंटू एक्स यानी एक्स ओवर, इन दोनों का सम होता है पांच और एक छः, और ओवर से किससे मिल, मिलता है इनकम, इनकम कितना से इंक्रीज हो रहा है दस से, यानी कितना हो गया hundred plus x is equal to कितना हो गया सिक्सटी, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इधर जाएगा तो सिक्सटी माइनस हंड्रेड यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई माइनस चालीस, माइनस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि डिक्रीज होगा, यानी चालीस परसेंट का डिक्रीज होगा, चालीस परसेंट का डिक्रीज होगा, option number C, sorry option number D. दूसरा चाहो तो आप ऐसे भी बोल सकते थे, दूसरा क्या बोल सकते थे, दूसरा ये बोल सकते थे कि यहां पे बेसिक से लगा लो, एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो, एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो इतना है, तो मैं मान लूं इसको पाँच सौ सौ, ये है पाँच सौ और सेविंग है सौ, रेशियो इतना कुछ भी ले सकते हैं, रेशियो चेंज नहीं होना चाहिए। तो इनकम क्या होगा, इनकम होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, यानी ये हो गया छह सौ। इनकम इंक्रीज हो रहा है दस परसेंट से, छह सौ का दस परसेंट साठ से इंक्रीज हुआ। एक्सपेंडिचर जो इंक्रीज हो रहा है बीस परसेंट से, इसका बीस परसेंट कितना होता है हंड्रेड। अब बताओ, देखो ध्यान से, इनकम जो होना चाहिए ये इक्वल होना चाहिए एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग के बराबर, तो साठ बनाना है, हंड्रेड ये है तो यहाँ पे माइनस चालीस कम करेंगे तभी तो हंड्रेड माइनस चालीस साठ आएगा, यानी चालीस का, अब माइनस क्या रिप्रेजेंट का डिक्रीज होगा, चालीस का डिक्रीज हो रहा है किससे, सेविंग हंड्रेड था, percentage में करना है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यानी चालीस परसेंट का क्या आया माइनस रिप्रेजेंट का डिक्रीज होगा। तो ये था हमारा weighted average method, weighted average method, और ये है हमारा बेसिक मेथड। दोनों चीजें हैं, क्योंकि सिंपल डाटा था तो दोनों यूजफुल हैं। अगर डाटा कॉम्प्लेक्स करता है तो हम ये अप्लाई करते हैं तो आसानी से ये तो हर जगह इजीली अप्लाई हो जाता है।
चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिया गया है, देखिए क्या दिया गया है। Raju Ravi Ashok contested an election, तीन पर्सन है, राजू रवि और अशोक इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। पांच percent votes polled were invalid, पांच परसेंट वोट क्या हो गया, इनवैलिड हो गया। ध्यान से देखो, मान लेता हूं टोटल वोट्स था हंड्रेड, उसमें से पांच परसेंट, इसका पांच परसेंट पांच इनवैलिड हो गया, यानी पंचानवे क्या हो गया, वैलिड। और ये क्या था, टोटल वोट्स। आगे बढ़ते हैं, Raju got thirty percent of total vote, Raju R A for Raju, Raju को क्या मिल रहा है, थर्टी परसेंट किसका, टोटल का, तो सौ का थर्टी परसेंट कितना मिलेगा, थर्टी। आगे Ravi got बत्तीस percent of total vote, Ravi जो है उसको बत्तीस परसेंट टोटल वोट का, सौ का बत्तीस परसेंट यानी बत्तीस। तो जो बच गया और कौन रह गया, अशोक। अशोक को कितना मिलेगा, ध्यान से देखो, तीस तीस साठ, साठ और दो बानवे, बानवे सॉरी तीस तीस साठ और दो बासठ, टोटल वैलिड वोट था पंचानवे, पंचानवे माइनस बासठ, पंचानवे में से बासठ माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी टू मिला किसको, अशोक का, सॉरी हम्म, तीस तीस साठ दो बासठ, बासठ माइनस करोगे तो तीन, अच्छा थर्टी थ्री आएगा। यानी अशोक को कितना मिला, थर्टी थ्री। क्यों? क्योंकि टोटल वैलिड वोट तो पंचानवे था, पंचानवे में ही मिला। एक को रवि को मिल गया तीस, सॉरी ये राजू को मिल गया तीस, रवि को मिल गया बत्तीस, तो जो बचा हुआ वो अशोक को मिला। आगे बढ़ते हैं, the winner got, the winner got इतना more votes that the person who received the least number of vote. Winner कौन होगा, जिसको सबसे ज्यादा वोट मिला, और दूसरा सबसे कम वोट किसको मिला है, इसको। इससे ये कितना ज्यादा है यूनिट में, तीन यूनिट, और क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग वो कितना है, तीन यूनिट की वैल्यू फाइव वन थ्री सिक्स है। हाँ जी, हमें निकालना है find the number of votes polled. Votes polled कितने हुए थे टोटल वोट्स पोल्ड हंड्रेड, हंड्रेड की वैल्यू चाहिए। देखो ध्यान से, तीन से कैंसिल करोगे तो सत्रह तिया इक्यावन होता है और बारह तिया छत्तीस होता है, यानी one seven one two double zero आ जाएगा। One seven one two double zero option number A. देख रहे हो आसानी से हम कर रहे हैं, यानी इतने सारे अब क्वेश्चन प्रैक्टिस कर चुके हैं कि ये सारे क्वेश्चन तो अब आसान लगना शुरू हो जाएगा आपको। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्वेश्चन आपके पास फिर इलेक्शन का क्वेश्चन है। देखिए क्या दिया गया है, in an election eight percent vote did not cast their vote, ठीक है, two candidate contested in in election in which winning candidate got forty eight percent of total vote, ठीक है, एंड ओन इलेक्शन बाय इतना votes. Find the total number of voters in the election given all the votes were cast valid. देखो ध्यान से, सबसे पहले मान लेता हूं टोटल वोट्स कितने थे हंड्रेड, उसमें से आठ परसेंट कास्ट, आठ परसेंट डिड नॉट कास्ट, आठ कास्ट नहीं हुए तो कितने कास्ट हुए बानवे, ये क्या हुए कास्ट।
आगे बढ़ते हैं, देखो ध्यान से, एक को मिल रहा है, देखो ध्यान से क्या कहा गया है, जो विनर है, विनर को 48% ऑफ टोटल वोट, विनर को क्या मिल रहा है, इस टोटल वोट्स का 48%, 100 का 48%, 48 मिला, तो लूजर को कितना मिलेगा, बानवे माइनस फोर्टी एट, यानी अगर ये 50 होता तो 42 और 2 44 मिला इसको, 92 में से 48 माइनस कर दोगे। बताओ विनर कितना वोट से जीता यहाँ पे, 4 वोट से। 4 वोट्स की वैल्यू क्वेश्चन में कितना है, 1100 के बराबर है। हमें ये क्या निकालना है, हमें निकालना है total number of votes election में क्या होंगे। हम मान के चल रहे हैं कि जितने भी वोट्स दिए गए वो सारे के सारे वैलिड हैं, यानी 100 वोट्स दिए गए तो सारे के सारे वैलिड वोट हैं, तो यही बताना है 100 की वैल्यू। लो 25 से मल्टीप्लाई कर दो, 25 इंटू ग्यारह आप जानते हो 275 होगा, कैसे, 5 पाँच दो सात और दो डबल जीरो, यानी 27500 आपका आंसर हो जाएगा। Option number C correct answer हो जाएगा। देख रहे हो कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, और सारे आपके सीजीएल के एग्जाम के पूछे गए हैं, ऐसा तो नहीं कि मैंने कोई अपने से क्वेश्चन करा रहा हूं। ये जो पिनेकल की बुक है ये इसमें लास्ट 5 ईयर या 3 ईयर के क्वेश्चन ही हैं जो लेटेस्ट पैटर्न पे पूछे गए हैं, और सारे देखो हम वो अप्रोच अप्लाई करें जो सबसे सिंपल हो और ईजीएस्ट अप्रोच हो। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या दिया गया, ए डिस्ट्रिक्ट हैज इतना इनहेबिटेंस, एक डिस्ट्रिक्ट में कितना है, इतने निवासी हैं। If the population, if the population increase at the rate of 2.5% per annum, प्रत्येक साल कितना से इंक्रीज हो रहा है, 2.5% से। Find the number of inhabitants at the end of 3 year, 3 साल के बाद कितने हो जाएंगे। देखो ये क्वेश्चन बेसिक है लेकिन इसमें कैलकुलेशन जबरदस्त है, और कैलकुलेशन वही कर पाएगा जिसको स्क्वायर क्यूब फास्ट आनी चाहिए। मैंने कई बार बोला हूं कि आपको वन टू वन टू कम से कम फिफ्टी तक स्क्वायर फिंगर टिप्स पे होना चाहिए, स्क्वायर वन टू थर्टी तक क्यूब आपको फिंगर टिप्स पे होना चाहिए, वन टू थर्टी तक मिनिमम टेबल याद होना चाहिए, अगर याद कर सकते हो तो वन टू फोर्टी तक कर लो, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्या है, अगर अदर के कंपेयर में, यानी अगर आप चाहते हो सिलेक्शन हो, क्योंकि सिलेक्शन के लिए लिमिटेड सीट ही तो है, कुछ ही वैकेंसी है, उस वैकेंसी में अगर आप अपनी लिस्ट में नाम चाहते हो, एक ऑफिसर की टैग लगाना चाहते हो, तो आप अदर के कंपेयर में कुछ ऐसा काम करना पड़ेगा जो वो नहीं कर पा रहे हैं, वो आपको करना पड़ेगा। अगर वन टू ट्वेंटी तक टेबल बोलूं तो हर किसी को पता है, 30 तक टेबल मैक्सिमम लोगों को भी पता होता है जिनका सिलेक्शन होता है, 40 तक बहुत कम लोगों को पता होता है, तो 40 तक याद कर लो तो ठीक है, अदरवाइज 30 तक टेबल तो फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। 1 टू कम से कम 200 तक प्राइम नंबर की लिस्ट पता होनी चाहिए, प्राइम नंबर कौन कौन सा होता है, तो ये चीजें आपके फिंगर टिप्स पे होनी चाहिए, बाकी कैलकुलेशन आप सीखते जा रहे हो। जैसे देखो 2.5 परसेंट, देखो 2.5 परसेंट की वैल्यू क्या होगी, पहला 25 बाई टेन होगा, परसेंट का मतलब 100 डिवाइड ये कितना हो गया चार, यानी डायरेक्टली हम बोल मैं बोल सकता था वन बाई फोर्टी, इंक्रीज मतलब प्लस। पहले देखो डिस्ट्रिक्ट में कितने निवासी थे, एक लाख सॉरी दस चौबीस तीन जीरो, कितना इंक्रीज हो रहा है, चालीस से वन इंक्रीज हो गया यानी इकतालीस बाई चालीस। दूसरे साल भी क्या होगा इकतालीस बाई चालीस, तीसरे साल भी क्या होगा इकतालीस बाई चालीस से इंक्रीज होगा, और तीन साल के बाद ये क्या हो जाएगा, यही निकालना है। देखो ये क्वेश्चन में कुछ नहीं था, यही निकालना था, लेकिन क्या है इसके बाद आप क्वेश्चन में फंसते हो, फंसना नहीं है हमें। देखो ध्यान से कैसे करेंगे, तीन जीरो से एक दो तीन खत्म हो गया, ध्यान से देखो तीन जीरो से तीन खत्म हो गया, चार चौके सोलह, सोलह से काटूं तो सोलह छाके छानबे, सोलह छाके छानबे, नाइन्टी सिक्स यानी चौंसठ बचा सोलह चौके चौंसठ, चार से काटोगे ये आ गया सोलह। देखो ध्यान से, तो अगर सोलह है तो आंसर जो होना चाहिए चार का मल्टीपल होना चाहिए, चार का मल्टीपल सभी है, चार का मल्टीपल सभी है, सिर्फ ये नहीं है चार का मल्टीपल, तो ये खत्म हो जाएगा। दूसरी बात, अब देखो ध्यान से समझना बात को, दूसरी बात क्या है, अब तो हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखो ध्यान से, इकतालीस इंटू इकतालीस यानी इकतालीस का स्क्वायर, मेरे को तो पता है, मैंने क्या बोला था one two four four one two fifty तक स्क्वायर पता होना चाहिए, इकतालीस का स्क्वायर होता है सोलह सौ इक्यासी। तो ध्यान से देखो, इसका मल्टीप्लाई करूंगा तो सोलह सौ इक्यासी हो गया। अब इसका मल्टीप्लाई सोलह सौ इक्यासी का मल्टीप्लाई इकतालीस में करना है, सोलह सौ इक्यासी का मल्टीप्लाई इकतालीस में करना आसान नहीं है क्या, इसको मैं ब्रेक कर दूं क्या, चालीस प्लस वन, देखो ब्रेक कर दिया। इसका मल्टीप्लाई करने जा रहा हूं, जीरो चार आठ चौके बत्तीस, सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ और तीन सड़सठ, सोलह चौके चौंसठ और तीन सड़सठ। अब फिर ए, एक का मल्टीप्लाई करूंगा तो सोलह सौ इक्यासी होगा, ऐड कर दो इसमें, यानी वन आठ चार बारह छः दो आठ एक नौ और सिक्सटी एट इतना आ गया। देखो ध्यान से आया कितना सिक्स एट नाइन टू वन। इसमें क्या मल्टीप्लाई करना है, सिर्फ सोलह का ही मल्टीप्लाई करना है, और सोलह का टेबल तो पता है, सिक्सटीन का टेबल पता है, तो फिर आसान है। देखो सोलह इकाई सोलह कैरी हो गया एक, सोलह दूनी बत्तीस और एक कैरी तैंतीस, कैरी सोलह दूनी बत्तीस एक तैंतीस, तैंतीस का तीन लिख दिया, कैरी तीन आ गया। अब देखो ध्यान से, सोलह नावा एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और तीन एक सौ सैंतालीस, कैरी हो गया फोर्टीन। अब देखो ध्यान से, सोलह वाठा एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस और चार एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस और दस एक सौ बयालीस, कैरी हो गया फिर चौदह। सोलह छा के छानवे, छानवे चार सौ, सौ और दस एक सौ दस। लो जी, जो भी आपका आंसर आ जाएगा।
One one zero two seven three six, देखो ऑप्शन नंबर बी। बताओ क्या हमने मल्टीप्लाई करने में कोई इशू आया? नहीं आया। यानी 41 का स्क्वायर हमारे फिंगर टिप्स पे था, उसके बाद 41 का मल्टीप्लाई करना आसान है, ब्रेक कर दिया, और 16 का टेबल पता था तो हमने कर लिया। अगर इसी क्वेश्चन को, अगर बहुत सारे लोग क्या कर देते हैं यहाँ पे डिजिटल सम लगाते हैं, भाई डिजिटल सम लगा के देख लेना, डिजिटल सम लगा के देखोगे तो भी आपका आंसर नहीं आ पाएगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों का डीएस, इन दोनों देखो 6 3 9 खत्म हो गया, 7 2 9 खत्म हो गया, 1 1 2 इसका डीएस 2 आ गया, यहाँ देखो 6 3 9 खत्म हो गया, 7 2 9 खत्म, 1 1 2 दोनों का डीएस डिजिटल सम अप्लाई नहीं हो पाएगा क्योंकि इन्हीं दोनों में से आंसर है और दोनों का 2 2 आ रहा है, तो डीएस अप्लाई नहीं होगा। आपके माइंड में चलो सर डीएस अप्लाई कर दो, मैंने इसीलिए बोला कि इसको कैलकुलेट करना ही पड़ेगा, इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था। और कैलकुलेशन आपको जो मैंने सिखाया हूं अगर इस तरह से करोगे कभी भी एग्जाम में कैलकुलेशन बैरियर होता ही नहीं है। आप लोग अगर कैलकुलेशन की वजह से फंस रहे हो, यानी आपकी कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग और आपके टीचर ने जिस तरह से कैलकुलेशन पे काम कराया है, अगर वो चीजें सही से आप करते तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आपको कैलकुलेशन भी इंपॉर्टेंट है, किस तरह से हमें करना है। और जो ये मैं लिखता हूं ना, ये यूं ही नहीं लिख देता हूं, आप लोगों को लगता है कि मैं यूं ही टाइम पास करने के लिए लिख रहा हूं, नहीं, कई बार बोला हूं कि इसका यूज है। देखो वन टू फिफ्टी तक यानी 41 का स्क्वायर, अब 41 का स्क्वायर कितना भी कोई फास्ट निकालना सिखा दे, क्या जरूरत है, हम 41 का स्क्वायर जानते हैं ना 1681, तो इससे फास्ट कहीं हो ही नहीं सकता। कोई चीज आपको पता है उससे फास्ट क्या हो सकती है, कुछ नहीं। जैसे मैंने बोला 38 का स्क्वायर वन ट्रिपल फोर होता है, अब इसका कोई भी आपको शॉर्ट ट्रिक्स बता दे कि इस तरह से निकाल सकते हैं, वो आपके जो चीज पता है उससे फास्ट कहीं पे नहीं कुछ किया जा सकता। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्वेश्चन नंबर 169 में क्या दिया गया है। The reduction of 20% in the price of rice enable a person to obtain 50 kg more for 450. Find the original price of the rice per kg. ऐसा क्वेश्चन का मैंने सबसे शॉर्ट अप्रोच सिखाया हूं बताना। देखो प्राइस जो है क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है 20%, 20% है वन बाई फाइव डिक्रीज मतलब माइनस, यानी पहले प्राइस 5 था अब कितना हो गया 4, ये इनिशियल प्राइस था ये फाइनल हो गया। तो आर्टिकल का रेशियो प्राइस के उल्टा होता है, यानी ये क्या हो जाएगा चार इज टू पांच। आगे बढ़ते हैं, ऐसा करने से क्या हो गया, 50 केजी वो जो भी क्या खरीद रहा है, 50 केजी राइस ज्यादा खरीद रहा है, यूनिट में कितना ज्यादा खरीदा, 1 यूनिट, 1 यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में 50 के बराबर है, तो 4 यूनिट की वैल्यू 50 इंटू चार यानी 200 केजी, 5 इंटू पचास यानी 250 केजी, यानी पहले ले रहा था 200 केजी अब ले रहा है 250 केजी। कितना रुपए में लेना है, 450 रुपए में। हमें चाहिए क्या, ओरिजिनल प्राइस, ओरिजिनल प्राइस कौन सा, यानी इनिशियल वाला, तो कितना रुपए है 450, उसको उसके केजी से डिवाइड कर दोगे 200 से, तो ये पता चल जाएगा हमारे पास 2 से 5 से 4, 5 से 9, यानी नाइन बाई फोर रुपए पर केजी आ गया, पर केजी। ध्यान से देखो, अब इसको मैं करने जा रहा हूं, ध्यान से देखो, तो 4 दूनी 8 बचा कितना, 4 दूनी 8 10, 4 दूनी 8 4 5 20, इतना रुपए पर केजी ओरिजिनल प्राइस था।
कौन सा आंसर? ऑप्शन नंबर डी। अगर यही कर देता कि फाइनल प्राइस वाला कितना होगा तो क्या करते, 450 रुपया था, उसके केजी कितना इस बार ले रहा है 250, 250 से डिवाइड कर देते तो ये फाइनल वाला मिल जाता, कैंसिल, पाँच नवा पैंतालीस, पचास पच्चीस, यानी कितना हो गया पाँच इकाई पाँच, पाँच आठे चालीस, इतना रुपए पर केजी फाइनल प्राइस हो जाता, ओरिजिनल नहीं बल्कि ये क्या होता, न्यू प्राइस होता। तो जो मैंने कॉन्सेप्ट ये बताया हूं इससे दोनों चीजें निकल जाती है इजीली। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट पे आ जाओ। इलेक्शन का क्वेश्चन है, क्या दिया गया है, in an election between two candidate 12% votes did not cast their vote. Okay, the winner candidates 68% of the total votes and defeated his contestant by इतना votes. What was the total number of voters who cast their votes in the election? देखो ध्यान से, मान लेता हूं टोटल वोट्स है 100, 12% वोट डिड नॉट कास्ट, 12% कास्ट नहीं किए, 100 का 12 कास्ट नहीं किए, तो कितना कास्ट किए किए 88, ये वोट कास्ट हो गए, वोट कास्ट। आगे बढ़ते हैं, द विनर कैंडिडेट्स को मिल रहा है 68% टोटल वोट्स, विनर को मिल रहा है, ये विनर है, इसका टोटल वोट्स, ये टोटल वोट्स ये है, इसका 68%, 100 का 68% 68, तो लूजर को कितना मिलेगा 88 माइनस 68 यानी कितना हो गया 20, लूजर को मिला। विनर कितना वोट से जीत रहा है यहाँ पे, तो 48 वोट से जीत रहा है, और 48 वोट की वैल्यू दे रखी है कितना क्वेश्चन में 2880, 2880। हमें निकालना क्या है, total number of votes who cast their votes in the election, कितने कास्ट हुए हैं, 88 की वैल्यू निकालनी है। लो जी, हम क्वेश्चन को सोल्व कर लिए, अब इसको कैसे किया जाए, सिक्स बार में तो ये चला गया ना, सिक्स टाइम्स में, कैसे, आठ छके अड़तालीस, सॉरी हाँ आठ छः अड़तालीस, छः चौके चौबीस, चार अट्ठाईस, ठीक है। अब मल्टीप्लाई कर लो, जीरो, आठ छके अड़तालीस, आठ छके अड़तालीस, अड़तालीस और चार बावन, फाइव टू एट जीरो आ गया। वैसे भी यूनिट डिजिट पे काम कर लेते, सिक्सटी इंटू एटी एट था ना, जीरो तो होगा ही होगा, आठ छके अड़तालीस, एट जीरो लास्ट का दो डिजिट, एट जीरो है, जीरो जीरो है, जीरो जीरो है, जीरो जीरो है, ये तीनों तो ऑलरेडी हो ही नहीं सकते, तो सिर्फ आप बिना मल्टीप्लाई किए भी आंसर तक पहुंच सकते थे। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया हमारे स्क्रीन पे, क्या दिया गया है, the number of books on mathematics, physics and chemistry in a university library in the ratio इतना, मैथमेटिक्स, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री का रेशियो किस रेशियो में है, eight is to five is to nine के रेशियो में, ठीक है। Number of books.
There is a proposal to increase 10 percent, पाँच परसेंट और पाँच परसेंट इंक्रीज हो रहा है। तो मैं ऐसा मान लूं, इसका कोई भी मल्टीपल मान सकते हो जिसका रेशियो आठ पाँच नौ ही होना चाहिए, क्योंकि इंक्रीज सिंपल सिंपल डाटा है तो percentage में हटाने के लिए 800, 500, 900 मान लो, इजिली हो जाएगा काम। क्या कहा जा रहा है, इंक्रीज हो रहा है पहले वाले का दस परसेंट, आठ सौ का दस परसेंट अस्सी इंक्रीज हुआ, यानी आठ सौ अस्सी अब हो गया। दूसरे वाले केस में पाँच परसेंट इंक्रीज, दस परसेंट पचास, तो पाँच परसेंट आधा यानी पच्चीस इंक्रीज हुआ, यानी पाँच सौ पच्चीस हो गया। इसका पाँच परसेंट, दस परसेंट नब्बे, पाँच परसेंट पैंतालीस, यानी कितना इंक्रीज होकर के हो गया नौ सौ पैंतालीस। क्या कहा गया, what will be the ratio of number of books after increment, increment होने के बाद ये रेशियो क्या होगा, यही बताना है। अब देखो ध्यान से, इसको कैंसिल करना है, पांच से तो कैंसिल हो जा रहा है, पांच से कैंसिल हो जाएगा ना। देखो ध्यान से, फाइव वन जा फाइव, अड़तीस बचा, पांच साते पैंतीस, पांच साते पैंतीस, अभी भी कितना बचा, तीस बचा, पांच छह के तीस, ये हो गया फाइव वन जीरो फाइव हो गया, यानी एक सौ छह, one seven six one zero five आ गया हमारा, यही दो से हमारा आंसर आ चुका है। फिर भी कर लो, फाइव वन जा फाइव, कितना बचा चौवालीस, पांच आठ चालीस, पांच नवा पैंतालीस। देखो ध्यान से आ गया रेशियो। सिर्फ हमें वो कॉन्सेप्ट देखो, मैंने क्या किया, सिंपलेस्ट अप्रोच करता हूं, जो सबसे सिंपल हो और एग्जाम में कम टाइम में हो, वो हम अप्रोच फॉलो करते हैं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से, राम लॉसेस साढ़े बारह percent of his money after spending seventy five percent of the remainders, left amount कितना उसके पास बचा हुआ है, इतना। How money, how much money did Ram have initially, Ram के पास इनिशियली में कितना था, राम के पास मान लो इनिशियली में एक्स था, उसने साढ़े बारह परसेंट का लॉस कर दिया, साढ़े बारह परसेंट होता है वन बाई एट, लॉस मतलब माइनस, ये आठ से एक कम हो गया, यानी कितना रह गया सेवन बाई एट। ये जो रह गया उसका बचा हुआ का पचहत्तर परसेंट उसने खर्च कर दिया, पचहत्तर परसेंट खर्च कर दिया तो बचाया कितना, हंड्रेड माइनस पचहत्तर यानी पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट होता है वन बाई फोर, और बचा हुआ अमाउंट है कितना सिक्स थ्री जीरो, सात से सात नवा तिरसठ, ये हो गया। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस इंटू नाइन, ऐसे कर लो ना, ये इधर जाके मल्टीप्लाई होगा eight into four into ninety, X की वैल्यू कितनी आ गई, नौ चौके छत्तीस, तीन सौ साठ इंटू आठ यानी जीरो, आठ छक्के अड़तालीस, चौबीस और चार अट्ठाईस, टू एट एट जीरो। या लास्ट टू डिजिट से भी काम कर सकते थे, लास्ट टू डिजिट से कैसे, जीरो तो होगा ही होगा, आठ छक्के अड़तालीस, लास्ट टू डिजिट आठ जीरो होना चाहिए, एट जीरो होना चाहिए, एट जीरो इसका भी था, एट जीरो इसका भी था, ये दो तो ऑप्शन खत्म हो गए। अब इसमें चेक करना पड़ता तो मल्टीप्लाई करना ही पड़ता। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से 173 क्या कहा जा रहा है, P is 15% more than 150। ध्यान से देखो 150 है, 15% क्या होता है, 15% होता है थ्री बाई ट्वेंटी, मोर है यानी प्लस, यानी कितना मल्टीप्लाइंग फैक्टर 20 से 3 बढ़ गया यानी तेईस बाई बीस। ये क्या है, ये जो है P है, P के बारे में इंफॉर्मेशन है। K is 15% less than P, K जो है, K जो है P से 15% लेस है, 15% होता कितना है थ्री बाई ट्वेंटी, लेस मतलब माइनस, यानी 20 से 3 कम यानी सत्रह बाई बीस है। K जो है इसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर सत्रह बाई बीस है। ये डाटा आ गया हमारा, अब किसका, K का हो गया ये पूरा का पूरा डाटा। हमें K is equal to K के बारे में बताना है, K क्या होगा, तो K को यही तो रहा, इसको सोल्व कर लो। देखो ध्यान से कैसे किया जाए, मल्टीप्लाई, अच्छा आंसर तो डेसिमल में ही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ध्यान से, अगर मैं एक जीरो से एक जीरो काट दूं, काम हो गया खत्म, बाकी तो मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई है। पहले देखो ध्यान से, हम वो मल्टीप्लाई करेंगे जिसका हमें टेबल पता हो। जैसे देखो 15 का टेबल पता है, 15 का मल्टीप्लाई कर लो, तो 15 तिया 45 कैरी हो गया कितना, 15 तिया 45 कैरी हो गया 4, 15 दूनी 30 और 4 34। इसमें 17 का मल्टीप्लाई करना है तो 17 का करो, 17 पांचे पचासी कैरी हो गया 8, 17 चौके अड़सठ, अड़सठ और 8, आठ आठ सोलह, छी, अड़सठ आठ छिहत्तर कैरी हो गया 7, सत्रह तिया इक्यावन, इक्यावन और 7 अंठावन, और उसको किससे डिवाइड करना है, 40 से, बस। या ऐसे यहां पे ये भी कर सकते थे यार, कैंसिल तो हो ही रहा था, 5 से 4, 5 से 3, 3 ऐसे ही रहने दो, तेईस तिया उनहत्तर, sixty nine into seventeen by कितना, नीचे कितना हो गया 8 ना, बस ऐसे कर लो आसानी से हो जाएगा। सत्रह नवा एक सौ तिरपन, सत्रह नवा एक सौ तिरपन कैरी हो गया 15, सत्रह छह के एक सौ दो, एक सौ दो और पंद्रह, एक सौ दो में पंद्रह जोड़ोगे एक सौ सत्रह, उसको 8 से डिवाइड कर लो, बस यही क्वेश्चन कहा गया है। 8 से डिवाइड करोगे, एट वन जा एट, कितना बचा 37 हो गया, आठ चौके बत्तीस, तिरपन बचा, तिरपन हो गया तो कितना होगा, हम्म, आठ छक्के अड़तालीस, आठ सात छप्पन, आठ छक्के अड़तालीस, one forty six point something आएगा, one forty six point something, option number D. पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। तो कितनी भी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा ले, कैलकुलेशन कभी भी बैरियर नहीं होता, अकॉर्डिंग टू मी, राइट, मेरे अकॉर्डिंग कभी भी कैलकुलेशन एग्जाम में बैरियर नहीं होता। चलिए क्वेश्चन नंबर 174 देखिए आपकी स्क्रीन पे है। If the price of salt decrease by 20%, okay, by what percent should the consumption increase so that expenditure the same, यानी कीप एक्सपेंडिचर को क्या रखना है, सेम। एक्सपेंडिचर क्या होता है, एक्सपेंडिचर होता है खर्चा जो होता है, एक्सपेंडिचर जो होता है वो क्या होता है, प्राइस इनटू सेल। इसको रखना है कांस्टेंट यानी सेम रखना है, सेम रखना है तो प्राइस बढ़ाओगे तो सेल घटेगा, सॉरी एक्सपेंडिचर क्या होता है, प्राइस इनटू कंजम्पशन। प्राइस बढ़ाओगे तो कंजम्पशन घटेगा, प्राइस को घटाओगे तो कंजम्पशन बढ़ेगा, ये अपोजिट होता है। क्यों? क्योंकि इसको कांस्टेंट रखना है इसलिए। अब आते हैं, ध्यान से देखो, डिक्रीज हो रहा है बीस परसेंट, बीस परसेंट होता है वन बाई फाइव, डिक्रीज मतलब माइनस, यानी प्राइस जो है पांच से चार हो गया तो डिक्रीज हुआ तो कंजम्पशन बढ़ाना पड़ेगा, चार से एक पहुंचना है, यानी वन का इंक्रीमेंट, लेकिन किससे, चार पे। वन बाई फोर आप जानते हो कितना होता है, twenty five percent, twenty five percent का इंक्रीमेंट हो जाएगा। नहीं तो ऐसे कर लेते, वन का इंक्रीमेंट चार पे, percentage में करना हंड्रेड, तो आप इस तरह से थोड़े करोगे पच्चीस परसेंट, वन बाई फोर की वैल्यू जानते हो ना पच्चीस परसेंट होता है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो ध्यान से, क्वेश्चन ये दिया गया है, mister X has monthly income छब्बीस हजार पाँच सौ, हिज मंथली एक्सपेंडिचर बीस हजार पाँच सौ। ध्यान से देखो, इनकम है कितना छब्बीस पाँच सौ, ठीक है, खर्चा है कितना बीस पाँच सौ, तो बचाएगा कितना, छब्बीस पाँच सौ माइनस बीस पाँच सौ, यानी सेविंग बचा, बचत कितना किया छह हजार। आगे next year his income increase by बारह परसेंट और एक्सपेंडिचर इंक्रीज बाई छह percent, his saving increase by how much percent. याद करो मैंने बोला था ना, जब डाटा कॉम्प्लेक्स होगा तो हम वेटेड एवरेज लगाते हैं, सबसे बेसिक अप्रोच से बेटर है वेटेड एवरेज लगाओ। देखो ध्यान से, वेटेड एवरेज में होता क्या है, रेशियो लेते हैं एक्सपेंडिचर और सेविंग का, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पांच से काटोगे तो पांच से पांच चौके बीस, पांच इकाई पांच, पांच से काटोगे तो बारह पांच साठ, ये रहा। एक्सपेंडिचर कितना से इंक्रीज हो रहा है, छह से, यानी ये छह से, सेविंग नहीं पता है एक्स से, और इन दोनों के मिलने से क्या होता है, इनकम इंक्रीज होता है। मल्टीप्लाई कर लो इसका इससे मल्टीप्लाई, दो सौ चालीस प्लस छह दो सौ छियालीस प्लस बारह इंटू एक्स यानी बारह एक्स ओवर नीचे इन दोनों का सम चालीस दस पचास तीन तिरपन इज इक्वल टू कितना है इनकम इंक्रीज बारह से, मल्टीप्लाई कर लो। देखो two forty six plus twelve x is equal to, multiply करने जा रहा हूं इसका इसमें, तो बारह तिया छत्तीस कैरी हो गया कितना तीन, बारह पांच साठ और तीन तिरसठ, यानी twelve x is equal to कितना हो गया six thirty six minus two forty six, तो twelve x is equal to कितना हो जाएगा, छह में से छह जाएगा जीरो, ये हो गया नाइन, पांच में से दो जाएगा तीन, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई तीन सौ नब्बे अपॉन बारह, बारह तिया छत्तीस, तीस बचा, बारह दूनी चौबीस, साठ बचा, बारह पांच साठ, यानी इतना परसेंट आ गया, क्योंकि सारा डाटा चल रहा था percentage में इतना परसेंट, क्योंकि पॉजिटिव आया तो इंक्रीज होगा, यानी कितना हो जाएगा thirty two point five, option number A.
इस तरह से देखो हमने 175 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए, यानी कि अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे भी हमने आधा के अप्रोक्सीमेट कंप्लीट कर लिए है ना, क्योंकि एक टोटल है 370 क्वेश्चंस अप्रोक्सीमेट है, तो नियर बाई हाफ के हम पहुंच चुके हैं। अब इसके बाद जो होगा, क्योंकि देखो 175 का डबल कितना होगा, देखो ध्यान से, पाँच का डबल साढ़े तीन सौ, यानी नियर अबाउट आधा जो पोर्शन है हमारा percentage टॉपिक का भी कंप्लीट हो चुका है। वीडियो सेशन पसंद आता है तो देखो ईमानदारी से वीडियो को लाइक कर दिया करो। लाइक करने से ये पता चलता है सच में आपको इस सीरीज से हेल्प मिल रहा है नहीं। ऑनेस्टी से वीडियो को अगर आप चाहते हो जितना ज़्यादा आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करोगे, शेयर करने का मेरा मेन मोटो यहाँ पे ये है कि इस बुक को जितना जल्दी से जल्दी मैं कंप्लीट कराना चाहता हूँ, इससे आपका भी बेनिफिट है, मेरे को भी लोग जानेंगे मैथ को कम टाइम में किस तरह से पढ़ते हैं, इसलिए रीजन से शेयर करने की बात बोलता हूँ। और कमेंट्स करके बताया करो कि कमेंट्स में आपको इस सीरीज से हेल्प मिल रहा है या नहीं। अगर आपको सच में हेल्प मिलता है तो डेफिनेटली कमेंट्स करके बताया करो कि ये सीरीज से आपको हेल्प मिल रहा है। चलिए आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.